तो दोस्तों अभी फ़िलहाल Reliance Power का शेयर सोलह रुपये एट्टी फाइव पैसे के आसपास काम कर रहा है, अपर सर्किट लगा हुआ है स्टॉक में। और आज जहां मार्केट एक परसेंट मंदी है, स्टॉक में हमें तेज़ी देखने को मिल रही है। और जो Reliance Power का पेरेंट है यानी रिलायंस इंफ्रा दोस्तों, उसमें भी हमें पाँच परसेंट की सर्किट देखने को मिल रही है, जो कि एक पॉजिटिव चीज़ बन जाती है कि मंदे के बाजार में भी हमें स्टॉक दोनों की दोनों ही स्टॉक में अपर सर्किट देखने को मिल रहा है। दोस्तों बात करें Reliance Power के लेवल्स की, तो जो पंद्रह रुपये का लेवल है वो एक इंपॉर्टेंट लेवल था। जब तक स्टॉक पंद्रह रुपये के ऊपर टिक रहा है, जो स्टॉक का शॉर्ट टर्म ट्रेंड है वो पॉजिटिव बना रहेगा। और फिलहाल स्टॉक काफ़ी टाइम से पंद्रह रुपये के आसपास ही घूम रहा था, उसके ज़्यादा नीचे नहीं जा रहा था। और फिर हमें एक कल और आज अब अपर एकदम ही मोमेंटम देखने को मिल रहा है। बात करें कि क्या कोई latest news आ रही है Reliance Power के बारे में जिसकी वजह से हमें स्टॉक में इतना बढ़िया मोमेंटम देखने को मिल रहा है। स्टॉक जो पंद्रह रुपये चल रहा था कुछ दिन पहले, अब एकदम आज दोस्तों वो सोलह रुपये एट्टी फाइव पैसे तक आ चुका है। यानी दो दिन में हम दो तीन दिन में मान सकते हैं कि स्टॉक दो रुपये बढ़ चुका है। तो फिलहाल दोस्तों वैसे Reliance Power के लिए तो कोई डायरेक्ट न्यूज़ नहीं आई है, लेकिन एक बहुत बड़ी न्यूज़ आई थी रिलायंस इंफ्रा के लिए। और क्योंकि दोस्तों रिलायंस इंफ्रा पेरेंट है, हमने पिछली वीडियोस में काफ़ी बार डिस्कस किया है कि रिलायंस इंफ्रा के लिए जो भी न्यूज़ आ रही है वो Reliance Power के लिए भी सिग्निफिकेंट रोल रखती है। क्योंकि दोस्तों रिलायंस इंफ्रा क्योंकि पेरेंट है Reliance Power की, तो अगर रिलायंस इंफ्रा को कहीं से फ़ायदा होता है या कहीं से उसको पैसे आ रहे हैं तो वहाँ से Reliance Power का भी दोस्तों वहाँ पे उनके लिए एक पॉजिटिव चीज़ रहेगी। क्योंकि अगर कभी फ्यूचर में फिर ज़रूरत पड़ती है Reliance Power में बिजनेस में कोई दिक्कत आ जाती है तो रिलायंस इंफ्रा के हाथ में पैसे होंगे कि वो Reliance Power में डाल सके। यानी रिलायंस इंफ्रा की अगर स्ट्रेंथ बढ़ रही है तो आपकी Reliance Power की भी स्ट्रेंथ बढ़ रही है। तो दोस्तों जो मामला चल रहा था आपका डीएमआरसी और रिलायंस इंफ्रा के बीच में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक फेवरेबल डिसीजन आया था रिलायंस इंफ्रा के लिए, कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि डीएमआरसी को कि आपको जो सात हज़ार करोड़ रुपए के आसपास पैसे बनते हैं वो आपको रिलायंस इंफ्रा को देने पड़ेंगे और उनका राइट है। तो उसके बाद दोस्तों दिल्ली हाई कोर्ट में मामला चल रहा है कि पैसे कैसे निकलवाया जाए। और अब दोस्तों क्योंकि दिल्ली हाई कोर्ट में दो तीन महीने से मामला खींचा जा रहा था, तो सुप्रीम कोर्ट के कहने पे दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है डीएमआरसी को कि आप जब अगली नेक्स्ट हियरिंग आएगी दोस्तों, वो हो सकता है कि दो तीन हफ्ते में नेक्स्ट हियरिंग हो, उस हियरिंग में आपको हमें क्लियर करना होगा कि कैसे पैसे देने हैं जो कि सात हज़ार करोड़ रुपए के आसपास बनते हैं रिलायंस इंफ्रा को, और जल्दी ही काम निपटाना होगा। हो सकता है कि कोर्ट फिर एक स्ट्रिक्ट एक्शन ले डीएमआरसी के ऊपर। तो दोस्तों जो फिर ये अब लेटेस्ट अपडेट आया था उसके हिसाब से लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो मैटर है, जो पैसे आने रिलायंस इंफ्रा को रिलायंस डीएमआरसी से करीब सात हज़ार करोड़ रुपए, जो कि एक बहुत ही बड़ी रकम होती है। दोस्तों जो मार्केट कैप है Reliance Power की और रिलायंस इंफ्रा की, वो इतनी बड़ी, जो ये आपके सात हज़ार करोड़ रुपए, इससे भी छोटी मार्केट कैप है दोनों ही कंपनियों की। तो लगता है कि दोस्तों ये मैटर कहीं ना कहीं जल्दी सॉल्व होगा और कहीं ना कहीं पैसे जल्दी आते हुए हमें दिखेंगे। और अगर पैसे आते हैं तो ये पॉजिटिव न्यूज़ रहेगी रिलायंस इंफ्रा के लिए भी और Reliance Power के लिए भी। इसके अलावा कोई और लेटेस्ट अपडेट नहीं है Reliance Power के लिए दोस्तों।
अब बात करें Reliance Power के नतीजों की, तो अभी तक फ़िलहाल दोस्तों कोई भी अपडेट नहीं आया Reliance Power की तरफ से कि वो अपने नतीजे कब घोषित करेंगे, तो ये चीज़ पेंडिंग रह गई है और लेकिन नतीजे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं क्योंकि काफ़ी सारी पावर कंपनियों ने अच्छे नतीजे दिखाए हैं, तो जब इनके नतीजे आएंगे Reliance Power के, वो एक इंपॉर्टेंट इवेंट जरूर रहेगा। अब दोस्तों बात करें कि Reliance Power में यहाँ से क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाले हैं और अगर आपके पास शेयर्स पड़े हैं तो आपको क्या करना चाहिए, और अगर आप शेयर्स नए परचेसिंग के बारे में सोच रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि इस भाव में मैं नई परचेसिंग करूं तो आपको क्या करना चाहिए। अब दोस्तों पहले बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट लेवल्स की। तो जो पंद्रह रुपये का लेवल है वो एक इंपॉर्टेंट लेवल था जिसके ऊपर अगर स्टॉक टिकता है तो वो एक पॉजिटिव चीज़ है और पंद्रह रुपये के आसपास ही टिकता रहा और हमें पिछले कुछ दिनों से अब एक अच्छी बाइंग देखने को मिल रही है, बजाय जब मार्केट आपकी आज डेढ़ परसेंट नीचे है। अब यहाँ से दोस्तों अगर स्टॉक में तेज़ी रहती है तो जो बीस रुपये का लेवल है वो एक कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस बनने वाला है, क्योंकि पिछली बार जब स्टॉक में एक बड़ी तेज़ी आई थी तो स्टॉक अट्ठारह रुपये के आसपास टिक गया था, बीस रुपये के ऊपर नहीं जा पाया था। अब अट्ठारह रुपये के बजाय दोस्तों जो बीस रुपये का लेवल है वो एक बड़ा रेजिस्टेंस होने वाला है, जहाँ पे स्टॉक हो सकता है कि एक सेलिंग प्रेशर देखे और नीचे में पंद्रह रुपये का आपका सपोर्ट की तरह काम करेगा। अब बात करें कि यहाँ से कितना दमखम है Reliance Power में अगर आप शेयर्स परचेज करते हैं तो दोस्तों Reliance Power, जैसे हमने पिछली वीडियोस में काफ़ी डिटेल्स में डिस्कस किया है कि Reliance Power जो अनिल अंबानी ग्रुप का हिस्सा है Reliance Power, तो उसकी पूरी स्टोरी क्या रही है, कैसे कैसे उन्होंने समय काटा है। तो दोस्तों Reliance Power, रिलायंस इंफ्रा जो भी अनिल अंबानी ग्रुप की कंपनी है, उन्होंने बहुत ही कुछ झेला है, बहुत डिफिकल्ट टाइम झेला है पिछले कुछ सालों में, क्योंकि उनके ऊपर कर्ज की दिक्कत हो गई थी। सारे जो प्रमोटर्स के शेयर थे उन्होंने प्लेज कर दिए गए थे, जिसकी वजह से वो सारे प्रमोट जो भी शेयर थे बैंकों के पास थे उन्होंने लैंडर्स ने बेच दिए बाजार में, जिसकी वजह से Reliance Power और रिलायंस इंफ्रा की वैल्यू बहुत ज़्यादा नीचे आ गई थी। अब दोस्तों कुछ टाइम पहले Reliance Power और रिलायंस इंफ्रा के प्रमोटर्स ने अपनी स्टेक बढ़ाई है, Reliance Power में भी स्टेक बढ़ाई है, अब 25% हो गई है स्टेक, जो कि आपकी नीचे में 5% ही रह गई थी, क्योंकि उनके जो भी प्लेज शेयर थे वो सब बाजार में बेच दिए गए थे लेंडर्स के थ्रू, क्योंकि Reliance Power पैसे रिकवर दे नहीं पा रहे थे। जो प्रमोटर्स थे वो जिन्होंने जिन्होंने प्लेज शेयर्स दिए थे पैसों के बदले वो पैसे वापस नहीं दे पा रहे थे। तो प्रमोटर्स का जो स्टेक बढ़ रहा है वो एक पॉजिटिव साइन है। और बात करें Reliance Power में, ऐसा नहीं है दोस्तों कि बिजनेस इनका कुछ है ही नहीं, बिजनेस अच्छा खासा है और थोड़ी बहुत उनमें फाइनेंशियल ही दिक्कत चल रही है, जो कि अगर पैसे इनके पास आ जाते हैं तो वो सॉल्व की जा सकती है। और इनका फोकस भी है कि हम अपना कर्ज यहाँ से कम करें, क्योंकि पिछले कुछ सालों में उन्होंने जो भी कुछ झेला है वो कर्ज की वजह से ही झेला है। तो यहाँ पे एक जैसे जैसे कम कर्ज करते रहते हैं, आपकी प्रमोटर होल्डिंग बढ़ती रहती है, तो Reliance Power में अच्छा खासा दम रहेगा। यहाँ पे स्टॉक दोस्तों एक दो साल पहले एक रुपये पे काम किया था और अभी फ़िलहाल सोलह सत्रह रुपये के आसपास चल रहा है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ से स्टॉक में बिल्कुल भी दम नहीं है, यहाँ से भी अच्छा खासा स्टॉक में दम है अगर आप स्टॉक को अच्छा खासा टाइम देते हैं तो।
तो अगर आपके पास शेयर्स पड़े हैं तो आप बिल्कुल होल्ड कर सकते हैं। जो सिग्निफिकेंट लेवल्स है Reliance Power के लिए, जैसे आपका बीस रुपये का लेवल हो गया दोस्तों, यहाँ पे आप थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं अगर स्टॉक आता है और बीस रुपये को पार कर जाता है तो दोस्तों तो फिर सिग्निफिकेंट लेवल हो जाते हैं, वो हो जाएंगे तीस रुपये के। तीस रुपये के आसपास आप थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, ताकि जैसे जैसे स्टॉक बढ़ता है तो वैसे तो अभी पता नहीं दोस्तों कि बीस रुपये भी जाएगा या तीस रुपये भी जाएगा या नहीं फ्यूचर में, लेकिन अगर आता है तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, ये एक अच्छा डिसीजन रहेगा। और नीचे में आपका जो रिस्क है बड़ा वाला, कि जहाँ तक एक बार के लिए अगर यहाँ से स्टॉक घूम जाए तो जो रिस्क है जहाँ तक स्टॉक आ सकता है वो है दस रुपये का। दस रुपये के आसपास दोस्तों एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है और यहाँ पे प्रमोटर्स ने अपने शेयर्स, प्रमोटर्स ने इस भाव पे ही शेयर्स लिए थे, तो इसकी वजह से ये दस रुपये का एक लेवल इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है, सपोर्ट लेवल बन जाता है स्टॉक के लिए। बात करें दोस्तों कि अगर आप नई परचेजिंग के बारे में सोच रहे हैं तो क्या करना चाहिए आपको, तो यहाँ पे दोस्तों मैं जैसे मैंने बताया कि एक तो यहाँ पे पंद्रह रुपये का सपोर्ट है और अगर आप शेयर्स परचेज करते हैं तो आपका यहाँ से जो एक रिस्क रहेगा, ओपन रिस्क जो आपको लेके चलना चाहिए वो है दस रुपये का। दस रुपये तक स्टॉक कभी भी आ सकता है, जब भी कुछ नेगेटिव न्यूज़ आ जाए या स्टॉक मार्केट की हालत यहाँ से थोड़ी ख़राब हो जाए तो दस रुपये तक आ सकता है, इसलिए आपका ओपन रिस्क रहेगा यहाँ तक का। लेकिन थोड़ी बहुत क्वान्टिटी में आप ज़रूर परचेज कर सकते हैं। स्टॉक में दम कम है कि लॉन्ग टर्म में एक ये अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। लेकिन अगर हो सके तो जो Reliance Power है उसको आप अपने पोर्टफोलियो में इतनी बड़ी पोजीशन, इतना बड़ा आप एक्सपोजर ना दिए दीजिए, क्योंकि ये थोड़ा रिस्की हो सकता है। क्योंकि Reliance Power ने पिछले कुछ टाइम में काफ़ी कुछ झेला है, डेप्थ के चक्कर में हालत ये आ गई थी, कंपनी बंद होने की हालत में थी एक दो साल पहले। तो रिस्की स्टॉक अभी भी है क्योंकि अभी भी कर्ज है इन पे। वैसे कम जो इनके प्रमोटर्स है और जो रिलायंस इंफ्रा है उनका फोकस है कि हम यहाँ से कर्ज कम करें, लेकिन दोस्तों फिर भी एक अच्छा खासा रिस्क बना रहेगा Reliance Power में। तो हो सके तो आप अपने पोर्टफोलियो में स्टॉक को कम एक्सपोजर दे के होल्ड कर सकते हैं। लेकिन हाँ, स्टॉक में अच्छा खासा दम है कि यहाँ से लॉन्ग टर्म में स्टॉक आप एक अगले एक दो साल में अगर चीज़ें सब सही जाती है तो एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है, मल्टी बैगर भी रिटर्न दे सकता है स्टॉक में, इतना दम है क्योंकि वैल्यूएशन ज़्यादा महंगे नहीं है स्टॉक के, काफ़ी नीचे के वैल्यूएशंस पे अवेलेबल है। क्योंकि जैसे मैंने बताया कर्ज और प्रमोटर होल्डिंग के चक्कर में जो वहाँ पे इश्यूज रहे हैं उसके चक्कर में वैल्यूएशंस अभी Reliance Power के काफ़ी कम हैं। और फिलहाल दोस्तों कोई और अपडेट नहीं है Reliance Power के बारे में। अगर कोई अपडेट आता है तो उसके बारे में हम अगली वीडियो में जरूर डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहे। धन्यवाद।